क्या आप जानते हैं, एक मच्छर आत्मी को बीमार बना सकता है? इतना ही नहीं, ये आपकी जान भी ले सकता है. अगर ये डिंगू वाला मच्छर हुआ तो… डिंगू एक जान लेवा बीमारी. डिंगू कैसे होता है? डिंगू एडिस मच्छर के काटने से होता है. ये मच्छर अधिकतर दिन के समय ही काटता है. विशेश तोर पर सुबह और शाम के समय. डिंगू से कैसे बचें? डिंगू से बचाव का टीका भी विक्सित ही किया जा रहा है. डेंगू से बचने का एक मात रुपाय है मच्छरों को पैदा होने से रोकना मच्छरों को पैदा होने से कैसे रोकें? कोलर का पानी रोज बदलें गमलों में पानी जमा ना होने दें पुराने टायर में पानी जमा ना होने दें साफ पानी के बरतन को ढख कर रखें घर के आस पास पानी जमा ना होने दें डिंगू के लक्षन क्या है? तेज बुखार का आना आखों के पीछे तेज दर्द का होना शरीर पर लाल चकते पढ़ जाते हैं जोडों में बहुत तेज दर्द होता है डिंगू से बचा और मच्छरों को पनपने से रोकना ही वरतमान में डिंगू का सबसे बड़ा इलाज है बुखार होने पर शीगर अपने नज़दी की अस्पताल जाएं डॉक्टर की सला के बिना कोई दवाई ना लें याद रखें ना होंगे मच्छर ना होगा डिंगू का डर NDMC to be the global benchmark for a capital city